नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास टेंथ का रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण से संबंधित कुछ क्वेश्चंस, जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है, इस चैप्टर से बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि श्वसन कैसी अभिक्रिया है, तो श्वसन जो है वह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। नेक्स्ट हमारा है सोडियम को केरोसिन में डुबाकर क्यों रखा जाता है, तो के, केरोसिन में इसलिए डुबा करके रखा जाता है क्योंकि सोडियम बहुत ही प्रतिक्रियाशील जो है एक धातु है, रसायन है, जिसके कारण यह ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया करके इसमें जलने लगता है, इसलिए इसको केरोसिन तेल में शीतलक के रूप में रखा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है प्रकृति में मुक्त रूप में पाई जाने वाली तीन धातुओं का नाम बताइए। तो वो आपका ए यू है, है ना, ए जी है और ए आर, यानी गोल्ड, सिल्वर और यानी सिल्वर है, गोल्ड है आपका और आर्गन है। ये तीन ऐसे धातुएँ हैं जो आपको प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता थे, एमजीओ। एमजीओ का मतलब होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, यानी कोई भी धातु अगर ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा तो वो क्या बना लेता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड, यानी ऑक्साइड बना लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है, तो उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। यहीं पर हम लोग देखें कि अम्लीय विलयन का जो पीएच मान होता है वो सात से कम होता है, सात से लेस होगा तो वो अम्लीय होगा, अगर सात से अधिक होगा तो वो क्षारीय होगा, और जिसका विलयन सात होगा वो क्या होगा आपका उदासीन विलयन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विरंजक चूर्ण का आणविक सूत्र क्या होता है, तो विरंजक चूर्ण का जो आणविक सूत्र होता है वो C A O C L two होता है, और बहुत बार एग्जाम्स में ये पूछा भी गया है C A O C L two, ठीक है। और इसी से संबंधित आप जैसे विरंजक चूर्ण है, चाहे आपका सोडियम बाइकार्बोनेट का है, इस सबको भी याद कर लीजिएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे बोर्ड एग्जाम्स के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है प्लास्टर ऑफ पेरिस का आणविक सूत्र लिखिए, भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका आणविक सूत्र जो होता है वो C S O four into half H two O होता है, यानी C A S O four into में हाफ एच टू ओ होता है। ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो है आपका आणविक सूत्र है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो है आपका मूर्ति बनाने में इसका यूज किया जाता है, और सारा जैसे है प्लास्टर करने में रोगियों के जो टूटे हड्डी होते हैं उसको जोड़ने में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कौन कमरे के ताप पर द्रव रूप में होती है, तो दो आपको बता दें, कमरे के ताप पर एच जी, एच जी को कहते हैं पारा, और एक ये तो धातु होता है, एक ऐसा धातु है यह कि जो कमरे के ताप पर जो है द्रव अवस्था में पाई जाती है, जबकि एक द्रव जो है आपका जो आपका ब्रोमीन है, ये भी आपको कमरे के ताप पर जो है द्रव अवस्था में पाई जाती है। आप ऑप्शन के आधार पर इसको आप जो है जस्टिफाई कर सकते हैं। यदि धातु के बारे में कहा जाए तो वो पारा है, जो धातु होते हुए भी कमरे के ताप पर क्या होता है द्रव अवस्था में, और एक आपका क्या है ब्रोमीन है जो अधातु है और वो कमरे के ताप पर जो है द्रव अवस्था में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन पदार्थ को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? तो वो है सोडियम। सोडियम को हम आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, तो ये आपका सोडियम हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लोहा ऑक्सीजन से संयोग करके क्या बना लेता है? तो लौह ऑक्साइड, यानी ऑक्सीजन से अभिक्रिया करने पर कोई भी धातु जो हमेशा ऑक्साइड ही बनाता है, तो लौह ऑक्साइड बना लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो धातुओं के नाम बताइए जो प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है। उससे पहले भी मैंने चर्चा किया था और ये भी है, एयू और पीटी जो है आपका आ, जो है वो मुक्त अवस्था में पाया जाता है, स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। ताज़े दूध का पीएच मान, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिएगा कि आपका जो क्वेश्चन है, ताज़े दूध का पीएच मान छः है, जब दूध से दही में परिवर्तित होगा तो उसका पीएच मान बढ़ेगा या घटेगा, तो ये उसका पीएच मान क्या कर जाएगा और घट जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो वो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर, रासायनिक अभिक्रियाओं को व्यक्त किया जाता है तो वो समीकरणों में व्यक्त किया जाता है। रासायनिक सभी अभिक्रियाओं को हमेशा जो है जो है समीकरणों में व्यक्त किया जाता है। जैसे मान लीजिए एच टू है प्लस ओ टू है, तो ये अभिक्रिया करके बना लेता है टू एच टू ओ, ठीक है, ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, टू एच टू हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट हमारा है जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो सोडियम की परमाणु संख्या ग्यारह होती है और आपको हम यह देंगे कि करीब एक से लेकर के तीस तक मैट्रिक एग्जाम में किसी का भी आपसे पूछा जा सकता है, सोडियम हो या लोहा का भी पूछा गया है, कई बार कैल्शियम का भी पूछा गया, तो कम से कम एक से लेकर तीस तक आप परमाणु संख्या सहित तत्वों का नाम याद कर लें। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.